नमस्कार मेरा नाम डॉक्टर संदीब कुमार जैन है और आज हम मनोविज्ञान विशे की कक्छा 12 के अध्याय 6 अभीपृत्ती एवं सामाजिक संग्यान के भाग एक का अध्यान करेंगे इस भाग में हम सामाजिक व्यावारों को समझेंगे अभीपृत्ती की प्रकृती और घटकों को जानेंगे अभीपृत्ती की विशेस्ताओं की व्याख्या करेंगे अभीपृत्ती निर्मान को जानेंगे और अभीपृत्ती परिवर्तन से संबंधित विभिन संप्रत्यों क कुछ विज्यापनों के नमूनों के साथ इस भाग का आरंब करते हैं। कुछ प्रचलित विज्यापनों को याद कीजिये, कोई भी! चाहे वह required किसी моторसाइक्ल का हो , या फिर किसी कार का विज्यापन किसी सावुन का हो सकता है या फिर रंग गोरा करने का दावा करने वाली क्रीम का विज्यापनों से संबंधित एक कार्य आपको देता हूँ एक सारणी बनाई है जिसमें कुछ सूचनाएं भरिये विज्यापन किस उत्पाद को वेचने के लिए किया जा रहा है विज्यापन किसके द्वारा किया जा रहा है किसके द्वारा किया जा रहा है सितातपर है पुरुष के द्वारा, स्तुरी के द्वारा, बालक के द्वारा या बालिका के द्वारा विज्यापन प्रिसिद्ध हस्ती द्वारा या आम कलाकार द्वारा किया गया है विज्यापन के संदेश में तारके कपील है या फिर भावनात्म कपील है जब सारणी बन जाए तो देखिए कि अलग अलग उत्पाद कम्पनियां किस तरह की रणनीती का उप्योग कर रही है और हाँ एक सवाल और भी है क्या विज्यापन से प्रभावित होकर आप कोई उत्पाद खरीते हैं आपका जबाब हाँ भी हो सकता है ना भी हो सकता है जबाब चाहे जो भी हो लेकिन एक सवाल आपके मन में उठ गया होगा क्या विज्यापन देखकर उत्पाद के वारे में निर्णे लेना उचित है इसका उत्तर भी आपको ही तलाश करना है इस भाग का अध्यन समाधान खोजने में सहायक हो सकता है क्योंकि इस भाग में हम सामाजिक ब्यावारों की बात करेंगे और इन ब्यावारों में परिवर्तन किस तरह से आता है उसको भी हम समझने का जानेने का प्रयास करेंगे शुरुवात सामाजिक ब्यावार से करते हैं मनुविज्ञान की साखा सामाजिक मनुविज्ञान में उन सभी ब्यावारों का अध्यन किया जाता है जो कि दूसरों की वास्त्विक उपस्थिती, कालपनेक उपस्थिती या फिर अनुमानेत उपस्थिती में घटित होते हैं और इस तरह से सामाजिक व्यवार के अंतरगत, अभीवरत्ति, छबी निर्माण, गुणारोपन, सामाजिक संग्यान, समाजोप कारी व्यवार की व्याख्या करना समलित होता है चलिए सबसे पहले अभीवरत्ति की प्रकृति को समझते हैं आप सभी जब किसी से बात करते हैं तो कुछ इस तरह के वाक्य भी बोलते हैं मेरा मत है या फिर मेरा मानना है कई बार आप अपने मत को सिर्फ एक विचार के रूप में व्यक्त करते हैं जबकि कई बार मत में आपका भावनात्मक पक्ष भी शामिल होता है और आप उस विचार के अनुसार कार भी करने के लिए प्रवत्ति जाहिर करते हैं इस अवस्था में आपके मत के बल मत नहीं रह जाते हैं ये आपकी अभिवरत्ती के उधारण है अभिवरत्ती किसी विशय के संबंध में विचारों का एक पुंज है जिसमें मुल्यांकन परक विशेष्ता पाई जाती है इसमें सामवेग एक घटक भी होता है और अभिवरत्ती विशय के प्रती एक विशेस प्रकार का व्यावार करने की प्रुवत्ती भी पाई जाती है और इस तरह से अभिवरत्ती में संग्यानात्मक, भावात्मक और व्यावारात्मक घटक होते हैं चले अब हम बात करते हैं अभीब्रत्ती की विशेष्टाओं की पहली विशेष्टा है कर्शन सक्ति कर्शन सक्ति को हम आमतोर पर सकारात्मक या नकारात्मक रूप में देखते हैं कर्शन सक्ति बताती है कि अभिवरत्ती किसी एक विशय के प्रती सकारात्मक है या फिर नकारात्मक है सामानित है जब हम अभिवरत्ती का मापन करते हैं तो पाँच बिंदू की मापनी पर हम करते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच इस तरह से पाँच बिंदू होते हैं और हम ये बोलते हैं कि चार या पाँच इस तरफ है तो अभिवरत्ती सकारात्मक है और यदि एक या दो का मतलब अभिवरत्ती नकारात्मक है अगली विशेष्टा है चरम सीमा अभीवरत्ती की चरम सीमा यह प्रदर्शित करती है कि अभीवरत्ती किस सीमा तक सकारात्मक है या फिर नकारात्मक है अगली विशेषता है सरलता या जटिलता कई बार हम एक ब्यापक अभीवरत्ती के अंतरगत कई अभीवरत्तियों को रखते हैं किसी एक विशय पर उसके उप विशयों से संबंधित अभीवरत्तियों का रखा जाना जटिलता का ओधारन है अगली विशेष्ता है केंदरीता यह विशेष्ता किसी अभीवरत्ती तंत्र में किसी विशेष्ट अभीवरत्ती की भूमिका को बताती है किसी अभीवरत्ती तंत्र में केंद्री अभीवरत्ती अन्य अभीवरत्तियों को प्रभावित करती है चलिए अब हम बात करते हैं अभीवरत्ती निर्मान के मनुवैज्ञानिक इस प्रश्ण में रुची रखते हैं कि अभीवरत्तियों का निर्मान कैसे होता है अलग अलग अध्यानों से प्राप्त जानकारी की विवेचना करते हैं चलिए सबसे पहले बात करते हैं सहचरे द्वारा अभिवरत्ती का अधिगम जब दो व्यक्तियों के सहचरे के कारण अभिवरत्ती का निर्मान होता है तो हम इसको सहचरे के कारण निर्मित अभिवरत्ती कहते हैं जैसे कि अध्यापक और विध्यार्ती के बीच सकारात्मक सहचरे उस अध्यापक के द्वारा पढ़ाये जाने वाले विशय के प्रती सकारात्मक अभिवरत्ती निर्मान में सहयोगी होता है दूसरा संप्रत्य है दंड या पुरुसकार के कारण अभिवृत्ती निर्मान एक विशिष्ट अभिवृत्ती के प्रदर्शन के तुरंत बाद यदि प्रसंसा मिले तो अभिवृत्ती विक्सित होती है किन्तु डाट, फटकार या उपसाह मिलने पर वही अभिवत्ति अवरुद्ध हो सकती है प्रतिरूपन या प्रेक्षन के माध्यम से भी हम अभिवत्ति निर्मित करते हैं हम स्वयम के अनुहों के साथ साथ दूसरों का प्रेक्षन करके यह देखकर के दूसरे को उस अभिवत्ति का प्रदर्शन करने पर किस तरह का परिणाम मिला है उस दूसरे को देखकर हम अभिवत्ति का निर्मान करते हैं अभिवत्ति निर्मान में समू और संस्कृतिक मानक भी प्रमुक भूमिका का निर्वहन करते हैं अपने समुह या संस्कृति के मानकों के अनुरूप हम अभिवृत्ति विक्सित कर लेते हैं सूचना के प्रभाव के कारण से भी अभिवृत्ति का अधिकम होता है संचार माध्यमों से प्राप्त सूचना के माध्यम से भी अभिवृत्तियों का निर्मान होता है किसी महापुरुष की जीवनी को पढ़कर हम उसके जैसी अभिवृत्ती विक्सित कर सकते हैं चलिए अभ हम बात करते हैं अभिवृत्ती निर्मान को प्रभावित करने वाले कारकों की पहला कारक है परिवार इवं विद्याले का परिभेश फिर उसके बाद संदर्व समुह और उसके बाद व्यक्तिगत अनुभव साथी साथ संचार माध्यम संबध प्रभाव भी अभिवृत्ती पर देखे जा सकते हैं जीवन के प्रारंबिक वर्षों में परिवार के सदस अभिवरत्ती निर्मान करने में महतपूर भूमी का निभाते हैं जबकि बाद के वर्षों में विद्ध्यालय का परिवेश और विद्ध्यालय के परिवेश से मिलने वाले प्रवलन या फिर प्रेक्षन अभिव्रत्ती निर्मान की प्रस्ट भूमी बनते हैं राजनेतिक, सामाजिक मुद्धे, व्यवसाय, राश्टी मुद्धे, आधी के प्रती अभिव्रत्ती प्राय संदर्व समूह के माध्यम से विक्सित होती है किशोर अवस्था में संदर्व समूह का प्रभाव अधिक होता है हाला कि संदर्ब समूह में भी प्रेक्षण, दंड और पुरुसकार के कारण से ही अभिवृत्ती पल्लवित होती है व्यक्ति के निजी अनुभव अभिवृत्ती निर्मान को प्रभावित करते हैं कई बार तो एक प्रमुख घटना मातर ही समूचे अभिवृत्ती तंत्र को बदल देती है जीवन के प्रती एक नया दृष्टिकोन विक्सित होता है नया ब्यावहार प्रारूप विक्सित होता है आपने देखा होगा कि कुछ कैंसर से पीडित व्यक्ति अपने रोक से लड़कर ठीक भी हुए और उन्होंने दूसरे पीडित व्यक्तियों की मदद के लिए काम भी किये अभीवरती निर्माण में संचार माध्यम संबध प्रभाव आज के दौर में अधिक महतपूर हो गए हैं जब आपकी उंगली के एक क्लिक पर इंटरनेट दुनिया भर की सामगरी आपके सामने परोस देता है सोशल मीडिया पिछले कुछ वर्षों में एक महतपूर प्रभाव के रूप में उभरा है पाठिकरम के अतिरिक्त पड़ी जाने वाली किताबें भी इस श्रणी में योगदान देती हैं इस तरह के माध्यम सबसे पहले संग्यानात्मक और भावात्मक घटक को प्रभावित करते हैं फिर ब्योहारात्मक घटक को भी प्रभावित करते हैं संचार माध्यमों से प्राप्त सूचनाओं पर सिक्षक, अभिभावक और शोसल मेडिया पर प्राप्त जानकारी पर तो संपादक का भी कोई नियंतर्ण नहीं होता है इस कारण से अभिवृत्ति निर्मान की दिशा पर भी कोई नियंतर्ण नहीं रह जाता सकारात्मक या नकारात्मक दोनों तरह की अभिवृत्तियों का निर्मान संभव है अतह हमें सूचनाओं के चुनाओं में साउधानी रखने की आवश्यक्ता है अभिवृत्ति परिवर्तन कई बार एक सिक्षक के रूप में विध्यारतियों की अभिवरत्ती परिवर्तन या फिर एक टीम लीडर होने के नाते अपनी टीम के सदस्यों की अभिवरत्ती परिवर्तन करने के बारे में हम सोचते हैं जिससे हमारी कक्षा या फिर हमारी टीम एक सही दिशा में चल सके अभीवरत्ती परिवर्तन हे तू विज्ञापन कमपनियां भी प्रयास करती हैं ताकि वोगता कि अभीवरत्ती में परिवर्तन कर वांचे तुत्पात को बेचा जा सके चलिए अभिवरत्ती परिवर्तन में नहित कुछ प्रक्रियाओं को समझते हैं सबसे पहले फ्रिड्स हाइडर द्वारा प्रतिपादित संतुलन संप्रत्य की बात करते हैं इस संप्रत्य को P, O, X तिरकोण के रूप में भी व्यक्त किया जाता है जिसमें P वह व्यक्ती है जिसकी अभिवरत्ती का अध्यन किया जा रहा है O एक अन्यव्यक्ती है तथा X अभिवरत्ती का विशय या फिर कोई एक और अन्यव्यक्ती हो सकता है जब तिरकौन की तीनों भुजाएं सकारात्मक या फिर दो भुजाएं नकारात्मक तथा एक सकारात्मक है तब संतुलन की स्थिती होती है दो उधारनों से समझते हैं उधारन एक व्यक्ति P और O एक दूसरे को पसंद करते हैं और दोनों ही व्यक्ति X को भी पसंद करते हैं अर्थात P O भुजा सकारात्मक है P X भुजा सकारात्मक है और O और X भुजा भी सकारात्मक है तीनों भुजाएं सकारात्मक होने के कारण संतूलन की स्थिती होती है चलिए दूसरा उधारन देखते हैं व्यक्ति P और O एक दूसरे को पसंद कर रहे हैं लेकिन दोनों ही X को ना पसंद कर रहे हैं अर्थात P और O भुजा सकारात्मक है तथा Px और Ox ये दो भुजाएं नकारात्मक है इस स्थिती में भी संतुलन की स्थिती रहती है चलिए अब कुछ और सोचते हैं उधारन तीन व्यक्ति पी और ओ एक दूसरे को नापसंद करते हैं और दौनों ही एक्स को भी नापसंद करते हैं अर्थात पी ओ भुजा नकारात्मक पी एक्स भुजा नकारात्मक एवं ओ एक्स भुजा भी नकारात्मक हैं तीनों भुजाये नकारात्मक होने से आसंतुलन की इस्थिती उत्पन्न होती है एक और ओधारन देखते हैं व्यक्ति P और O एक दूसरे को पसंद करते हैं O X को भी पसंद करता है लेकिन P X को पसंद नहीं करता एक नकारात्मक तथा दो सकारात्मक भुजाये आसंतूलन की इस्थिती को उत्पन करती हैं इस संप्रत्य की मूल बात यह है कि आसंतूलन की इस्थिती में अभिवर्त्य परिवर्तन होता है क्योंकि आसंतूलन की इस्थिती तारकिक रूप से सुविधा जनक इस्थिती नहीं है इसलिए संतुलन प्राप्ती की दिशा में अभिब्रत्ती परिवर्तन होगा अगला संप्रत्य है लियान फेस्टिंगर का संग्यानात्मक विसंगती का संप्रत्य इस संप्रत्य की मूल धारणा है कि एक अभिवरत्ती के घटक संग्यानात्मक रूप से संगत होने चाहिए यदि कोई व्यक्ति यह अनुभव करता है कि दो संग्यान असंगत या विसंबादी हैं तो वह एक संग्यान की दिशा को परिवर्तित कर सकता है उधारन के लिए मालने संग्यान एक धूमरपान करने से कैंसर हो सकता है संग्यान दो मैं धूमरपान करता हूँ संगतता संबाधिता प्राप्त करने के लिए दो मैंसे किसी एक संग्यान को बदलना होगा क्योंकि ये दोनों संग्यान एक वी संबादी इस्थिती को उत्पन्न कर रहे हैं दरसल संतूलन तथा संग्यानात्मक वी संबादीता दोनों ही संग्यानात्मक संगती के उधारण है इन दो संप्रत्यों के अलावा एक भारतिय मनोवैज्ञानिक S.M. महसिन के द्वारा दो इस्तरिय संप्रत्य का प्रतिपादन किया गया इस संप्रत्य में अभिवर्त्य परिवर्तन के दो इस्तर बताए गये हैं उन इस्तर को समझाने के लिए पहले लक्ष और श्रोत को बताया गया लक्ष वह व्यक्ति होता है जिसकी अभिवृत्ती में परिवर्तन करना है तथा श्रोत वह व्यक्ति है जिसके प्रभाव से अभिवृत्ती में परिवर्तन होना है प्रथम चरण में लक्ष श्रोत से तादात में स्थापित करता है तादात में का अर्थ है कि लक्ष श्रोत को पसंद करता है और उसके जैसा अनुभव करना चाहता है दुतिय चरण में श्रोत द्वारा अपनी अभिवर्त्ती में परिवर्तन किया जाता है श्रोत की बदली हुई अभिवर्त्ती को देखकर लक्ष भी अपनी अभिवर्त्ती में परिवर्तन करता है चलिए अभ हम बात करते हैं अभिवर्त्ती परिवर्तन को प्रभावित करने वाले कारकों की सबसे पहला कारक है पहले से विद्धिमान अभिवृत्ती की विशेस्ता अभिवृत्ती की विशेस्ता हैं जैसे की कर्षण सकती, चरम सीमा, सरलता जटिलता और कैंद्रियता ये अभिवृत्ती परिवर्तन पर प्रभाव डालती हैं यह देखा गया है कि सकारात्मक अभीवर्तियों का परिवर्थन आसान होता है, नकारात्मक अभीवर्तियों का परिवर्तन मुश्किल होता है परिवर्तन संगत भी हो सकता है अर्थात जिस दिशा में अभिवर्त्ती है उसी दिशा में अभिवर्त्ती का और ज्यादा मजबूत होना परिवर्तन असंगत भी हो सकता है अर्थात जिस दिशा में अभिवर्त्ती है उसके विपरीत दिशा में परिवर्तन होना अगला है श्रोत की विशेष्टाएं अभिवरत्ती परिवर्तन के लिए संदेश देने वाले श्रोत की विशेष्टाएं अभिवरत्ती परिवर्तन में महत्पूर्ण भूमी का निर्वहन करती हैं जैसे कि श्रोत की विश्वस्नियता, श्रोत की आकरशकता और श्रोत की लोकप्रियता यही कारण है कि अक्सर लोकप्रिय कलाकार या खिलाडी या किसी प्रशिद व्यक्ति को विज्यापन में किसी उत्पाद का उप्योग करते हुए दिखाया जाता है संदेश विशेश्टाएं अक्सर अभिवर्त्ती परिवर्तन हे तू दिये जाने वाले संदेश में तारकिक अथ्वा सामवेगिक अपील होती है जिससे लोग प्रभावित होते हैं कुछ विज्यापनों को आप वस्तुनिस्ट होकर देखिए तो आपको ज्यात होगा कि किस तरह से तर्क या भावना के आधार पर आपसे अपील की जा रही है संदेश द्वारा कौन से अभिप्रेरक उद्दीप्त होते हैं यह भी परिवर्तन का आधार बनता है साथी साथ संदेश का माध्यम क्या है यह भी महतपून होता है अक्सर आमने सामने की अंतक्रिया ज्याद्या उपयोगी सिद्ध होती है लक्ष की विशेष्टाएं जैसे कि जिस व्यक्ति की अभिप्रत्ती परिवर्तित की जानी है उसकी अनुनायता या फिर उसके प्रबल पूर्वाग्रह या फिर उसका आत्म सम्मान का इस्तर या फिर लक्ष व्यक्ति की बुद्धी ये वो विशेष्टाएं हैं जो उस व्यक्ति की अभिप्रत्ती परिवर्तन को प्रभावित करती है लचीले सुभाव वाले व्यक्तियों की अभिवरत्ती बदलना आसान होता है अधिक बुद्धिमान व्यक्ति की अभिवरत्ती बदलना मुश्किल होता है हलाकि अधिक बुद्धिमान कई बार स्वेक्षा से गुण दोश का विशलेशन कर अभिवर्त्ती परिवर्तित कर लेते हैं हमने देखा कि अभिवर्त्ती परिवर्तन आसान काम नहीं है बस यह कहने मातर से कि अभिवर्त्ती सकारात्मक रखिये यह परयाप्त नहीं है अभिवृत्ती परिवर्तन हेतु यहां वर्णित विभिन पक्षों को ध्यान में रखकर व्यापक योजना बनानी होती है इस भाग से हमें यह सूज मिलती है कि सोसल मीडिया या विज्यापन से प्राप्त होने वाली सूचना के आधार पर अपनी अभिवृत्ती परिवर्तन करने से पूर्व तरक पूर्ण चिंतन भी कर लेना चाहिए यहां हम इस भाग का समापन करेंगे इस भाग में हमने सामाजिक व्याहारों को समझा अभिवृत्ती की प्रक्रती और घटकों को जाना अभिवरत्ती की विशेस्ताओं की व्याख्या की और अभिवरत्ती निर्मान और अभिवरत्ती परिवर्तन को समझा धन्यवाद अभिवरत्ती निर्मान और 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 अभिवरत्ती निर